नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे हॉरर का यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए एक हॉरर स्टोरी और दारवानी कहानी लेकर आए हैं तो आईए इस कहानी को शुरू करते हैं छोटे से गाउ में दीपक नाम का एक यूवक रहता था जिसकी मा की मृत्यू हो चुकी थी और पिता की शराब की लत ने उसे अकेला छोड़ दिया था गाउ में एक पुरानी हवेली थी जिसे सब लोग भूतिया हवेली कहते थे कहा जाता था कि वहां एक आत्मा भटकती है जो अपनी अधूरी मोहबत की कहानी कहती है एक रात दिपक को सपना आया जिसमें उसने देखा कि एक सुन्दर युवती उसे हवेली की तरफ बुला रही है उसकी आखों में दर्द और प्रेम दोनों जहलक रहे थे अगले दिन दिपक ने अपने दोस्तों को इस सपने के बारे में बताया लेकिन सब ने उसे मजाक में उड़ा दिया लेकिन दिपक का दिल मानने को तयार नहीं था रात होते ही दिपक ने फैसला किया कि वह हवेली जाएगा वह एक टॉर्च और एक पुरानी तस्वीर लेकर हवेली की ओर बढ़ा हवेली के पास पहुँचते ही उसे ठंडी हवा का जोका महसुस हुआ हवेली के अंदर जाते ही उसने देखा कि दीवारों पर पुरानी तस्वीरें लगी थी एक कमरे में उसने एक पुरानी डायरी पाई उसने पढ़ना शुरू किया तो पता चला कि वह डाइरी एक युवती की थी जिसका नाम राधा था राधा का प्रेमी राजेश युद्ध में मारा गया था और राधा ने अपने प्राण त्याग दिये थे राधा की आत्मा अब भी अपने प्रेमी का इंतजार कर रही थी जैसे ही दीपक ने डाइरी बंद की उसे महसूस हुआ कि कोई उसके पीछे खड़ा है उसने मुड़ कर देखा तो वही युवती राधा खड़ी थी उसकी आखों में आसु थे राधा ने दीपक से का तुमने मुझे सुना मेरे प्रेम को समझा अब मैं मुक्त हो सकती हूँ दीपक के आसु भी रुक नहीं पाए राधा की आत्मा धीरे धीरे गायब हो गई और हवेली के अंदर की ठंडी हवा भी सामान में हो गई दीपक ने हवेली को छोड़ा और गाउं वापस लोटाया उसने अपने जीवन में एक नया मकसद पाया अपने गाउं को खुशाल और आत्माओं को मुक्त करना इस तरह एक डरावनी और भावुक कहानी ने दीपक के जीवन को बदल दिया और उसे सच्चे प्रेम और साहस की शक्ति सिखाई दीपक ने हवेली से लोटकर उस डायरी को अपने साथ ले आया और गाउं के बुज़ुर्गों को सुनाया बुज़ुर्गों ने बताया कि राधा और राजेश की कहानी सच्ची है राजेश गाउं का वीर योध्धा था जिसने अपने प्राणों की आहुती दी थी राधा ने अपनी आत्मा की शान्ती के लिए इस हवेली में तपस्या की थी दीपक ने निर्णे लिया कि वह राधा और राजेश की याद में गाउं में एक समारक बनवाएगा ताकि उनकी प्रेम कहानी अमर हो जाए धीरे धीरे दीपक ने गाउं में सुधार के काम शुरू की उसने युवाउं को शिक्षित किया और खेती के नए तरीकों को अपनाया गाउं की खुशाली बढ़ने लगी और लोगों ने भूतिया हविली को अब एक पवित्र स्थल मानना शुरू कर दिया दीपक की मेहनत रंग लाई और गाउं में शान्ती और प्रेम का माहौल बनने लगा राधा और राजेश की आत्मा को भी शान्ती मिली और दीपक के जीवन को एक नया अर्थ मिला दीपक ने गाउं के बच्चों को राधा और राजेश की कहानी सुनानी शुरू की ताकि वे जान सके कि सच्चे प्रेम और बलिदान का क्या महत्व है बच्चों ने भी इस कहानी से प्रेरणा ली और अपने जीवन में सच्चाई और प्रेम को अपनाया दीपक ने गाउं में एक पुस्तकाले भी स्थापित किया जिसमें राधा की डायरी को प्रमुक स्थान दिया गया गाउं के लोग अब राधा और राजेश की कहानी को पढ़ते और उनकी याद में हर साल एक त्योहर मनाते थे वर्षो बीद गए और दीपक का गाउं एक आदर्श गाउं बन गया लोग अब प्रेम और एकता में विश्वास करने लेगे दीपक ने अपने जीवन में एक नया मकसद पाया था और वह अपने गाउं के लिए जी रहा था उसकी मेहनत और लगन ने गाउं को खुशहाल और समरिध्ध बना दिया था राधा और राजेश की आत्मा को भी शांती मिली और अब वे स्वर्ग में एक साथ थे दीपक की कहानी ने सभी को यह सिखाया कि सच्चा प्रेम कभी मरता नहीं और अगर हम अपने दिल की सुने तो हर कठिनाई का सामना कर सकते हैं इस तरह एक डरावनी और भावुक कहानी ने न केवल दीपक के जीवन को बदल दिया बल्कि पूरे गाव को भी एक नई दिशा दी दीपक ने साबित कर दिया कि अगर हम सच्चे प्रेम और साहस के साथ आगे बढ़े तो कोई भी मुश्किल रास्ता आसान हो सकता है राधा और राजिश की प्रेम कहानी हमेशा के लिए अमर हो गई और दीपक की मेहनत ने उसे एक नायक बना दिया